अब बची पपई पपई का क्या करी है पपई मैं ले लेता हूं में को पपई बहुत पशन मैं घर ले जाके काता हूं हां तरही ऐसा कैसा होता बात आदे आदे की हुई थी 52 50 मैं नई मैं पपई ले तो तुम पूरे मोजा ले लो प्लीज ठीक है आदे के बाद फिर आजा तू ऐसी इच करके पुरी नूर की दुखान लोट लीगे मेरी मुर्की किसी और कुर ने देरी रे आई नूर बई किद्टे साले तेरे को तो गहर हो रहाँ रहाँ आची किद्टे बाता साले तेरे को दो गार दे रहाया खिर तू कद्धे नूर लो ड़के सता नूर्वाट थी अपवा थी नूर्वाइ deriv नूर्वाइligeniree एटातेर, एकाल तरौगे ढ़्पा, एकाल तरौगे Black, 19az? कब शुता मैं इंतलोग घडल से? ज्या नूर भई? Ïसा बोल दे रहेगा? मजाक करा है मेरे गुरे गिरगुट क्या होना बोल नूर भाई हमारे चोड़ी साली के घर पे बड़ी दावत है बच्चों की बिस्मिला कर रहे है चेस्सो लोगों की दावत कर रहे मिठे में क्या बनेंगे पुछे मेरे को मैं बोला यह वो कुछ भी नहीं बैद रिन जबरतास करा दिक यह का मतारतास करा और सुमामेच बोल दिया था मैं फूरा फूरूट जो यह नूरूवके बासे ले इसलिए सीधा आपके पास ही जाया अरे जियो मेरे लाओ बोल क्या क्या दियू अ एक काम करो अधा दरजन मॉस देटो आधा दरजन मॉस काण अधा बसे आदा रजन मॉस बसो आदा इच अरे वो तिर्वादी बिच्छू जरी शरम हरे तेरकू छेस्वत मियोगी दावत में आदा रजन मॉस का फूरूट का मिठा बनाता रे हाव भाई मॉस काट के दाल दिये ऐसा थोड़ा मिल्क मेंड मिला दिये थोड़ा कस्टड पॉर्णा दाल के ऐसा यो घुमाए कि बन गया फूरूट का मिठा भोद बुरी बद्वा लगींगी रे तिरकू कहीं का नरहेंगा तू मासुम फूरूटों की बद्वा लेता बरबाद हो जाएंगा फूरूट फूरूट को तरसींगा तेरा भी अंजान बोई हूंगा जो पाशा भाई के बच्चे का हुआ था हां उन्हें क्या करा था? उन्हें भी ऐशी करा था फूरूट का मिठा बोलके खाली मोजा मिलाए खिला दिया था लोगों की ऐशी बद्वा लगी आज रोट पे आ गया उने आज भी मैमाना देखे तो गालियां देते ऐसको आ साथुन। आ साथुम। जेते उन्हें करीं चेर्ट। अभी भी कुछपी ने बिगडा अभी भी तरे पास टाइम है एक काम कर पूरे पूरूटा लिख जाके पूरे फुरूटा मिला के पूरे फुरूटों का मिठा बना सही बोले भई पूरे फुरूटा दे दो नुरूट भई मेरे को तुरे पूरे फ्रोटा दा बड़ी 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 ले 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 क्या तेरे पूरे फ्रोटा आगे देख अलो भई पूरे फ्रोटा डाल देखा तुम्हारे कित्ते पैसे अनुर भई पूरे मिलाके 6200 ही मैं लेकिन तुम्हारे आशे डिसकाउंट तुम 7000 रुपे दे दो यह लीजे नुर भई बहुत बहुत शुक्रिया नुर भई आप बड़ी मुस्री बचा लिए मेरे को उपर से डिसकाउंट भी करें बहुत बहुत शुक्रिया ना कोई बात नहीं मिया यह तो मेरा रोज का काम है अब तुम जल्ली जाओ देर नको करें तो फुरूटों की बदवा लगेंगी जल्ली जाओ हाँ हो जारू नूर भई अपी जारू निकार नूर भई शुक्रिया नूर भई नूर भई साम में फुरूटों की बदवा लगती फुरूटों की तो नहीं लेकिन महमानों की बदवा जरूर लगती अगर फुरूट का मिठा वलके खाली मौजा दाल के खिला दिये तो लेखिन एक बात समझ में नहीं नूर भई कुन सी बात? 6200 डिस्काउंट करके 7000 कैसा हो गए? वो डिस्काउंट उसके वास्टे नहीं, अपने वास्टे था रे अब जाधा नकोग खुजाने तो दस्टी के अंदर हो लो जाएंगा मुसंभिया जमा आज शाम में फैमली के साथ पहीं जा रहा हूँ हाई, मैं भी चलता हूँ न आज रात में तुमारे साथ आज रात में ने मैं कल रात में जा रहा हूँ असलाम आलेकम नूर भई वालेकूम अस्वलाम मिया नूर भई आपसे कुछ बात करना था भई बोल यह क्या बात है? नूर भाई कई मेने से कामा नेचर है नूर भाई बहुत परेशानी आगे घर में सब लोगां भुखके है और काने के आज से कुछ भी नहीं है नूर भाई महरवानी करके कुछ फ्रूट दिये तो वही खा लेता नूर भाई करें फियुक है डाईयलोगां में पहले ही कई सुनाई ससर कावा नूर भाई एक मेंने से कामा नेचर है भुत परेशान ज़िक दिख दिखार अर्वास्थ और इफ्तार करने के वास्ते कुछ भी नहीं है नूर भाई महरवानी करके थोड़ी हलीम दिये तो उससे जो रोजा कोल ले तो नूर भाई अरे इने अपनी हलीम की बटी पे आके आईसीद बोलके चार पिलेट हलीम और पैसे लेके गाता ना जी इने क्यों रे रेई थंदा बना लिया मंगने का पिच्छे पलठा के लपपर के वेल से दो दिऊंगा वेटे शीप शीप बोलके आँखों में से सैंसे के आसा निकलना फिर छूट नहीं बर रहा नूर भाई सही में बहुत परेशान हो नूर भाई नूर भाई ये विचारा से में बहुत परेशान दिख रहा अब भी मालूम होता है अज देखो मिया पाखे में तुम परेशान तो दिख रहे लेकिन ऐसा मंगलेते फिलना बहुत बुरी बात है ना मिया उपर वाला अलम्दुलिला तुमा को हटा कटा बनाया तुम्हारे ह बातां पर आभी सलामत है कई को अपने आपको जलील करके लोगों के सामें हाथ फैला रहे मिया कुछ तो भी काम धंदा करके चार पैसे कमाओ अपनी महनत का खाओ महनत करो मिया मेरी दुकान पे काम कर लेता रोज के 300 रुपे देता हूँ तुम बेफी कर रहो तुम यही रहते तो बराबर है कर लेता दुकान में काम डेली के 300 रुपे देता हूँ बोल भई कल सोच क्या बोलता हूँ भई फ़रा निकल जहां से और तो मार के तेरा जबले आट कर देता निकल निकल असल में इसका आंग हवा खा गया सो है इत्ता लंबा हेडा ले लेके मंगलेते फिर रहा अरे क्या जी नूर भई विचारे को ऐसा बोल दिये कोई गोडे पर बैठके आके भीक मगाना तो इसको भी देने का हुकूम है तुम उसको ऐसा बोल दिये क्या मेरे बच्चे इसके वास्ते बोलते आदा अधुरा इल्म गुमराही की निशानी है बोलके पेशक ये बात सही है कि अगर कोई घोड़े पे बैटके भी आके हमारे से भीक मगा तो हमारे को देने का हुकुम है लेकिन अगर वोई घोड़ा रोज रोज बलटके आ रहा तो तैखी करने का भी हुकुम है इसी मौखे पर हमारे प्यारे नभी हमारे प्यारे आखा मुहम्मद मुस्तफा सल्लाव लेह उसल्म कि प्यारे तालिमात प्यारे अधीश मेरे जहन में आ रहे कि हमारे आखा के क्या प्यारे तालिमात थी हमारे नभी कभी भीक मंगने का हुकुम नहीं थी ना भीक मंगने की तालिम थी हमेशा महनत करने की तालिम थी महनत करके रोजगार करके तिजारत करके अपने वीई बच्चों को पालने का हुकुम थी ये हमारे नबी के तालीमात है ने शक बाइ, सही बाद है और आप लोगों से भी एक छोटी सी गुजारिश करना चाहता हूँ कि हम जितना हो सके अपने महनत मजदूरी करके अपनी हलाल कमाई का जरिया बनाए ना कि लोगों के साब में हाथ पहला या भीक मांगे और एक बहुत ही प्यारी बात मांगो उसी से जो दे दे खुशी से और देने वाली जात तो बस उस रब लालमीन की है इसलिए उसी से मांगे असलाव आलेक। झालेक। झालेक।